आज मैं आई हूँ भारत की हॉटेस्ट और ड्राइएस्ट जगह पर, जहां इतनी गर्मी है कि 50 डिग्री से भी ऊपर टेम्परेचर जाता है, जहां की रेतीली हवा 60 किलोमीटर से भी ज्यादा तेज चलती है। यहाँ पे विंड गाड़ी से भी ज्यादा तेज चलती है। ये है भारत का सबसे बड़ा डेजर्ट, हमारे rajasthan का thar desert. पूरा उत्तराखंड, हिमाचल, हरियाणा, पंजाब मिला दो, उससे भी ज्यादा बड़ा एरिया है थार। इसे मरुस्थल यानी मौत का इलाका भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ रहना बिल्कुल आसान नहीं है। इतनी गर्मी है कि कहीं लोग पापड़ सेक सकते हैं, कहीं विंड मिल्स खुद आग पकड़ लेती हैं।
यहाँ पे पानी की बहुत बड़ी दिक्कत है।
जहां भारत में एवरेज रेनफॉल 1200 मिलीमीटर है, थार में इसकी बस 1/4 होती है। बस एक ही नदी है यहाँ, जो मैप में तो पूरी ब्लू दिखती है, पर असल में ये रही नदी, ये
यहाँ पे ये देखो, ये है ना अभी।
हाँ,
पानी से हो रही है।
बहुत सारे लोग पानी से हो रहा है।
और पानी में कुछ खराबी है, कह रहे फ्लोराइड है?
हाँ है,
उससे क्या होता है फिर?
वो गोडा दुखता है,
गोड़े दुखते हैं।
ये सब जॉइंट दुखता है।
पर फिर भी ये रेगिस्तान वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलेटेड डेजर्ट है। दुनिया का सबसे भीड़ भरा रेगिस्तान है ये। 2 करोड़ मजबूत लोगों का घर है ये रेगिस्तान, जहाँ की औरतें सबसे जटिल हैं। कितना बार लेने जाते हो पानी?
और 10 बार जावा कोई एक दिन में कोई 20 बार जावा दोनों गैर दिन चार ओ।
एक दिन में? 20 बार एक दिन में। जहाँ का दिल सबसे बड़ा है,
जगह जगह आपको ऐसे ठंडे पानी के कैंपर निःशुल्क लगे हुए मिलेंगे। पानी के लिए आपको एक रुपये नहीं खर्चना है यहाँ पे, और ठंडा चिल्ड पानी मिलेगा एनी टाइम।
जहाँ के लोग बस 2 पत्थर से भी सुर निकाल लेते हैं।
Thar desert में 11 डिस्ट्रिक्ट्स हैं और हमारा पहला स्टॉप है the golden city Jaisalmer, जहां बहुत गर्मी होती है और इस गर्मी में बेहोश ना हो इसके लिए हमने ORS तैयार करके रखा है एक कैंफर में, ताकि उसी से हम पानी पीते रहें। पर फर्स्ट लोकेशन पहुंचने से पहले ही हमारे फोन हीट अप होना शुरू हो गए।
और यह हालत है कार के अंदर।
फोन कैमरा वार्निंग दिखाने लगा, स्टीयरिंग व्हील भी बहुत तपने लगा। फोन्स को हमने ठंडा करने की कोशिश की पानी की बॉटल यूज करके। गीला करके हमने साफा पहन लिया ताकि हमारी बॉडी ठंडी रहे।
ये गर्म हो गया।
कैमरा को कवर कर दिया क्योंकि वो भी बंद होने लग गया था।
ये साहब मेल्ट हो गई है ये तो।
दिखा। हमारी सनस्क्रीन भी गाड़ी में ही मेल्ट होने लग गई। बट क्योंकि मुझे पूरा दिन बाहर रहना था इसलिए मैंने बहुत सारी सनस्क्रीन लगाई और अच्छे से अपना सर पैक कर लिया। यहाँ पर अभी सरफेस टेम्परेचर हो रहा है जैसलमेर में 61.4। ये वीडियो बनाने में ना जान निकल गई। ये अभी तक की मेरी सबसे लंबी वीडियो है और इसको मैंने खुद एडिट किया है और इसको पॉसिबल किया अनअकैडमी ने। जब भी मैं थार जैसी चैलेंजिंग जगहों में जाती हूँ ना, तब मेरे को रियलाइज़ होता है कि हमारे देश में ब्यूरोक्रेट्स की कितनी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि उनका एक स्टेप लाखों लोगों की लाइफ में बदलाव ला सकता है। इसीलिए IAS, IPS, IRS, IFS का काम बहुत ज़रूरी है इंडियन डेमोक्रेसी में, जो सिलेक्ट होते हैं UPSC एग्जाम के माध्यम से। और अनअकैडमी इसी UPSC एग्जाम की प्रेपरेशन को इजी और सस्ता बनाता है अपने 15 मंथ के UPSC प्रेपरेशन Subscription से, वो भी बस 24,999 रुपीज में। इससे आपको मिलेगा अनअकैडमी प्लस का एक्सेस और अमेजिंग UPSC CSE educators जैसे Mrunal Patel sir, Sudarshan Gurjar sir, Sarman Mehraj sir और मधुकर कोटवे सर। और बस एक सब्सक्रिप्शन से आपको मिलेगा सभी लैंग्वेजेस का एक्सेस जैसे हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश सब। ऑफर लिमिटेड है, जल्द ही खत्म हो सकता है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी क्लिक करो। और चलो चलते हैं वीडियो में वापस। जैसलमेर पहुंचते ही जो हमें दिखा वो बहुत ही ज्यादा सुंदर था, हमारी एक्सपेक्टेशन से बहुत ज्यादा, और बहुत बड़े धोरे यानी सैंड ड्यून्स हर तरफ दिखे।
यहाँ पे इतने सारे सैंड ड्यून्स हैं पूरे के पूरे लाइन में पूरी तरफ, और ये इसलिए बनते हैं क्योंकि यहाँ पे जो रेत है वो इतनी तेज़ उड़ती है, 100 किलोमीटर से भी ज़्यादा स्पीड में उड़ती है ये, इसलिए इतने सारे सैंड ड्यून्स यहाँ बनते रहते हैं। ये सैंड ड्यून्स कंटिन्यूअसली अपनी पोजीशन और हाइट चेंज करते रहते हैं, इसीलिए ये जितने सुंदर दिखते हैं उतने ही डेंजरस भी हैं। इन्हीं की वजह से Thar में डरावने रेतीले तूफान आते हैं जो पूरी की पूरी सिटीज को ढक देते हैं। इसी के कारण कई जगहों पर पेड़ों की रूट्स एकदम बाहर आ जाती हैं। ये जो पौधे हैं इनकी पूरी जो जड़ें हैं ये बाहर निकल आई है, पूरी की पूरी बाहर निकल आई हैं, और कहीं पर यही रूट्स एकदम अंदर धंस जाती हैं। बहुत तेज आए होंगे यहाँ पे सैंडस्टॉर्म्स और पूरा धंस गया भाई पेड़ पूरा का पूरा। पहले ही दिन मेरा जूता पिघलने लग गया। जमीन इतनी गर्म थी कि इसके नीचे वाली लेयर निकलना शुरू हो चुकी थी।
ऊँट का मींगन सूख के सफेद हो गया, इतनी धूप पड़ रही है।
ऊँट की टट्टी है ये, सूख गई इसकी,
ऊँट का, हाँ मींगन वो सूख गई है, मर चुका है ये। Desert heat guys, desert heat.
ऐसी वीडियोस बनाने में बहुत मेहनत, बहुत जान, बहुत टाइम, बहुत पैसा लगता है। तो प्लीज़ आप ना इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट में एक हार्ट छोड़ के जाना और सब्सक्राइब प्लीज़ प्रेस कर देना ताकि हमको मोटिवेशन मिलती रहे ऐसी वीडियोस और बनाने के लिए। इसी डेडली डेंजरस वेदर का शिकार होते हैं बहुत से जंगली जानवर जिनकी डेड बॉडीज हमने देखी एक जानवर के शमशान घाट में। ऊंट, गाय, बग्स सभी की बॉडीज दिखी। ऐसे जीव जिन्हें इसी खतरनाक रेगिस्तान ने नहीं बख्शा। इतना खतरनाक रेगिस्तान कि जब पहले ही दिन हम पेट्रोल भरवाने पहुंचे तब पता चला कि गर्मी के कारण पेट्रोल पंप ही बंद हो चुका है और उसमें बार बार पानी डालना पड़ रहा है। पर ये तो Thar में बिताया हमारा पहला ही दिन था। जैसे ही हम जैसलमेर से निकले और जोधपुर पहुंचे, हमें दिखे बहुत सारे सोलर पैनल्स, बहुत सारे। इसी रेगिस्तान के ठीक बीच में है पूरी इंडिया का सबसे बड़ा solar power plant, Bhadla solar power plant.
India ही नहीं पूरी दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट है ये, जिसमें 1000 क्रिकेट स्टेडियम्स आ जाए। यहाँ 2000 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी बनती है हर रोज, जो पूरे उत्तराखंड को इलेक्ट्रिसिटी दे सकती है। बहुत और अलग अलग तरीके की रिन्यूएबल एनर्जी भी यूज होती है यहाँ पे, जैसे विंड एनर्जी। इसीलिए हमारे रास्ते में हमें बहुत सारे विंड मिल्स भी दिखे लाइन में लगे हुए, और इनके बीच से गुजरते हुए हम समझ गए कि ये एक रेगिस्तान मिलियंस ऑफ घरों को इलेक्ट्रिसिटी देता है पूरे भारत में। और इसी समझ के साथ हम पहुंचे फलौदी, वो जगह जहां इस साल का हाईएस्ट टेम्परेचर रिकॉर्ड हुआ है पूरे इंडिया में।
अभी 1:30 बज रहे हैं और हम लोग बीच में रुके हैं। यहाँ का टेम्परेचर देख लेते हैं कितना हो रहा है। यहाँ पर 70 डिग्री टेम्परेचर बता रहा है यहाँ की ज़मीन का। पूरा जूता ही निकल चुका है यार, ये वाले जूते की भी बुरी हालत हो चुकी है।
हमारे रास्ते में हमें बहुत सारी बड़ी बड़ी खतरनाक खदानें भी दिखी। इन्हीं खदानों की वजह से rajasthan के इस रेगिस्तान को
तो म्यूजियम ऑफ मिनरल्स भी कहते हैं। 80 से भी ज़्यादा मिनरल्स मिलते हैं इस रेगिस्तान में,
जैसे कॉपर, कैल्शियम
और ये ग्रेनाइट। पूरे Thar में चलते चलते हमको बीच में ऐसे बहुत सारे मार्बल्स, ये वाइट कलर के ऐसे बहुत सारे मार्बल्स दिखेंगे। कहते हैं भारत का 90% मार्बल rajasthan के thar desert से ही आता है।
इस रेगिस्तान से 1000 मिलियन टन्स ऑफ जिप्सम भी निकलता है हर साल। इसीलिए Rajasthan
one of the biggest producer of gypsum है इंडिया का। और ये सैंडस्टोन्स भी
पूरे rajasthan के Thar में दिखेंगे।
ये अभी ड्रोन उड़ाया हमने और इतना गर्म हो गया है ये, और इसकी बैटरी वैसे 20 मिनट चलती है एक बैटरी, बट ये 5 मिनट में ही नीचे आ गई है क्योंकि इतना गर्म हो रहा है अभी।
इतनी तेज़ गर्मी में बहुत कम पेड़ और पौधे सरवाइव कर पाते हैं, पर Thar में हमने कई जटिल पौधे देखे जो इस खतरनाक गर्मी में भी अपनी जगह बना चुके हैं, जैसे ये
खेजड़ी का पेड़, ये स्टेट ट्री है rajasthan का।
इन्हीं को बचाने के लिए इंडिया का पहला चिपको मूवमेंट हुआ था,
जब बिश्नोई कम्युनिटी ने इन पेड़ों को, खेजड़ी ट्रीज को हग करके इनको काटने से रोका था।
इनकी लीव्स छोटी सी होती है ताकि कम पानी ले।
पहले ना खेजड़ी के पेड़ में ऐसे कांटे नहीं होते थे,
अब होने लगे ताकि कोई जानवर इन्हें खा ना पाए।
क्या सही चीज़ है ना कि पेड़ों ने भी अपने आप को रेगिस्तान में सरवाइव करने के लिए कुछ कुछ चीज़ें डेवलप कर ली हैं लोगों की तरह।
ये जो पेड़ है ये काकड़ी या आँख का पेड़ है, ये जंगली पेड़ है। ये बहुत सारा ऐसा मिलेगा रेगिस्तान में पूरा हुआ हुआ। ये वाले पेड़ भी बहुत सारे मिलेंगे यहाँ पे। आओ, इनमें कांटे होते हैं और इनको केर का पेड़ कहते हैं। इनमें जो सब्जी उगती है ना उससे केर सांगड़ी बनाई जाती है और वो केर सांगड़ी हम लोग वीडियो में बाद में खाएंगे भी और बताएंगे कि एक्चुअली कैसे टेस्ट करती है। बड़ा सा कैक्टस अभी हमको दिखा है, एक बहुत बड़ा कैक्टस। वरुण 6 फीट का इंसान है और ये कैक्टस उससे बहुत लंबा है और बहुत वाइड भी है।
ये देख, मुझे लग रहा है कि ये शायद पीलू का पेड़ है। I think ये पीलू ही है, पर मैं फॉर श्योर नहीं बोल सकता। हमारे rajasthan की ऑडियंस प्लीज़ कमेंट से बताओ क्या ये पीलू है या नहीं है।
कई मजबूत जानवरों ने भी इस रेगिस्तान को अपना घर बनाया है, जैसे ऊंट। इंडिया में सबसे ज्यादा ऊंट rajasthan में ही पाए जाते हैं, जिन्हें शिप ऑफ the desert भी बोला जाता है। पर सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि rajasthan में ही इंडिया की सबसे ज्यादा गोट भी मिलेंगी।
नमस्कार, कैसा हो रहा है हालचाल? सब ठीक हो रहा है? खाना वाना मिल रहा है टाइम पे? हैं? इतने सारे विराट कोहली भी यहीं पे है, रोनाल्डो भी यहीं पे है, सारे गोट एक साथ हो गए। चलो बाय, मिलते हैं, ध्यान रखना अपना गर्मी में।
और rajasthan में ही इंडिया के सबसे ज्यादा शीप भी मिलेंगे। Thar के स्पेशल जानवर हैं the great Indian bustard और चिंकारा। इतनी गर्मी में भी 140 से ज्यादा बर्ड्स मिलेंगी यहाँ, और चूहों का तो एक पूरा टेम्पल भी है यहाँ।
इस रेगिस्तान में ऐसे बहुत सारे बड़े बड़े ट्रक्स बहुत सारे मिलेंगे। इन बड़े बड़े ट्रक्स में ऐसी बहुत सारी सूखी लकड़ी और डंडियाँ होती है जो कि लोग अपनी गाय भैंसों को चारे में डाल के खिलाते हैं।
Thar के कई ऑलमोस्ट हर घर में गाय मिलेंगी जो दूध देती हैं, खच्चर भी मिलेंगे जो इंसानों का सामान लेके जाते हैं।
ये पानी है, जंगल में रहते हैं ना, कोई सामान उठाने की तकलीफ नहीं देखनी।
हाँ, अच्छा, सारे उठा लेते हैं, सही है।
ये बत्ती उठा लेता है,
ऐसे ही ये जानवर खुद तो इस गर्मी में सरवाइव करते ही हैं, साथ में लोगों का जीवन भी सरल बनाते हैं।
ये रेप्टाइल्स के घर हैं। ये रेप्टाइल सांप होंगे या कोई रेप्टाइल गोरिया होगा, सांप होगा।
इसमें सांप होगा,
और ये देख कितने सारे हैं छेद, तो इनके अंदर ये पूरा उनका मतलब एम्पायर है एक टाइप से।
पूरा Thar घूमने पर हमें बहुत अलग अलग टाइप के घर दिखे, पर सब में एक चीज कॉमन है, सारे ही घर लोकल चीजों का यूज करके बनाए गए हैं ताकि वो ठंडे रहें। चाहे वो गांव के घर हों जिनके फ्लोर्स और वॉल्स में पहले गोबर लगाई जाती है, फिर उस पर लोकल ट्रीज की लकड़ियां लगाई जाती हैं जिन पर दीमक नहीं लगती और ये ठंडी भी रहती हैं।
ये ऐसे टाइप के घर भी बहुत सारे मिल जाएंगे यहाँ पे, जो कि ऐसी झाड़ू की तिल्लियों से बने होती हैं। तो इनकी जो दीवार है ना, वो कूलर की दीवार की तरह एक्ट करती है।
इसमें पानी डालेंगे तो कूलर की तरह ठंडे हवा देगा।
कूलर के साथ ठंडा हवा दे देता है।
हाँ ठंडा देगा, लेकिन पानी गिरेंगे तब देगा।
अच्छा,
कहने का मतलब एक आदमी पानी गिरता रहे और एक आदमी हवा खाते रहो, इसमें ये सिस्टम है इनका।
लोकल चीजों का यूज जैसलमेर के घरों में भी दिखता है, जो बनाए गए हैं इन येलो पत्थरों से।
इन्हें येलो सैंडस्टोन भी कहते हैं। इन्हीं पत्थर से सारे सिटी के होटल्स, रेस्टोरेंट इन्हीं येलो कलर के पत्थरों से बनी है।
इनफैक्ट जैसलमेर को गोल्डन सिटी कहते हैं इसी पत्थर की वजह से। फिर हम पहुंचे Thar के सबसे आबादी वाले सिटी में, बीकानेर, जहां का खिलखिलाता मार्केट काफी खाली पड़ा था गर्मी की वजह से।
इस बार तो हद से ज़्यादा गर्मी है। 12-1 बजे के बाद से लेकर 4 बजे तक तो बाजार एकदम सुन हो जाता है।
और ऐसा पहले नहीं होता था।
ऐसा नहीं होता था।
पर फिर भी इस मार्केट में हमने मजाक और मस्ती तो जरूर देखी।
कोई आ नहीं रहा है क्या आजकल अभी गर्मी की वजह से?
आ रहा है सर, सिर्फ लू के थपेड़े आ रहे हैं, चटान चटान।
अच्छा, लू के थपेड़े कुछ खरीदते तो होंगे नहीं।
खाली बैठे।
हाँ,
पापड़ मिट्टी में डालो, सिका हुआ जरूर मिलेगा।
कौन सी मिट्टी में डाले पापड़?
बालू मिट्टी में।
बालू का है
पूरे यहाँ जैसे चारों मिट्टी की टीले ना, उसमें रख दो आप, आदमी सूख जाता है पापड़ तो क्या है। 2 मिनट रुको, आपको ठंडी ठंडी शिकंजी पिलाते हैं बीकानेर स्टाइल की,
लस्सी भी हो।
आज अंकित हमारे लिए गर्मी में इन्होंने शिकंजी बनाई है हमारे लिए।
धन्यवाद बहुत बहुत।
बीकानेर के मार्केट में ही हमने रेगिस्तान की सख्त जमीन में उगने वाली सब्जियां भी मिली, जैसे केर और सांगरी।
ये सांगरी है?
हाँ।
ये कहाँ पे होती है?
जहाँ गर्मी तेज पड़ती है वहाँ पे होती है। गर्मी में ही होती है।
अच्छा, नहीं होती है, अच्छा।
पानी बरसात आंधी में नहीं होती है, नहीं होती है।
कमल ककड़ी, काचड़ी, एलोवेरा देखे। इसी मार्केट में हमने पहली बार केर, सांगरी और गट्टे की सब्जी खाई। rajasthan की मशहूर दाल बाटी खाई, सेब की सब्जी खाई और खूब सारी कचौड़ी दबाई।
इसी मार्केट से हमने साफा भी लिया, जो रेगिस्तान की गर्मी से सबको बचाता है। कई सारी rajasthan की ट्रेडिशनल मोजड़ी देखी और बीकानेरी साड़ियां भी देखी।
जैसे ये साड़ी है तो ये बीकानेरी बनती है, ट्रेडिशनल राजस्थानी साड़ी है।
अच्छा,
ये सारा टाई एंड डाई का आएगा, ओरिजिनल आएगा। जैसे ये रजवाड़ी आइटम है, ये सिर्फ यहाँ की रजवाड़ी पैटर्न वगैरह में चलते थे।
और इसी मार्केट में हमें दिखा Thar वासियों का बड़ा दिल।
ये बीकानेर का मेन सब्जी मार्केट है। इसी के ठीक बगल में ऐसे पानी के बहुत सारे कैनिस्टर लगा रखे हैं। इन्हीं से लोग आके फ्री में कभी भी दिन में पानी पी सकते हैं।
हमारा बीकानेर एक ऐसा शहर है जहां आपको पानी के लिए कोई मना नहीं करेगा। आप पूरे मार्केट में घूमिए, आपको हर 2-4 दुकान के आगे ऐसे कैंपर, ये कैंपर बड़े, ये कैंपर बड़े, गली में जाओ 50-50 कैंपर पीने के लिए रखे हुए हैं यहाँ पे। पानी के लिए आपको एक रुपये नहीं खर्चना है यहाँ पे, और ठंडा चिल्ड पानी मिलेगा एनी टाइम इस भयंकर गर्मी में।
रास्ते में रुके लोगों को पानी पिलाते लोग भी दिखे हमें यहाँ। और बस स्टैंड में भी हमें पानी मिला, सिर्फ इंसानों के लिए ही नहीं, जानवरों के लिए भी। शायद जब कोई रिसोर्स कम हो जाता है तभी उसकी अहमियत मालूम पड़ती है। शायद किसी चीज की कमी ही दिल बड़ा करती है, क्योंकि Thar में पानी की कमी का सिलसिला एक बहुत पुराना और सीख देने वाला सिलसिला है।
rajasthan के रेगिस्तान की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पानी की कमी।
ऐसे बहुत सारे टांके दिखे हमें Thar में, जो यहाँ की लाइफलाइन है। इनमें बारिश का पानी स्टोर होता है।
एकदम साफ पानी है, एकदम साफ।
साइड में ऐसी ईंट या सूखी घास भी लगाते हैं ताकि पानी एकदम साफ रहे। और ऐसे ही ये एक टांका कई गांवों का पेट भरता है। लेकिन जब बारिश लंबे समय तक ना हो तब ये पीढ़ी पुराने टांके भी एकदम सूख जाते हैं। जैसे कि ये मैन मेड तालाब। इन तालाबों को गांव के लोगों ने मेहनत करके खुद से बनाया है। इतनी सही कारीगरी से बने हैं कि बारिश की हर बूंद इनमें रुक तो जाती है, पर एकदम भीषण गर्मी वाले महीनों में ये तालाब एकदम सूख जाते हैं।
नाडिया सूखी पड़ी है, चलो हम दिखा देते हैं आपको।
चलो आप दिखाओ ना, तो आओ ना।
चलो,
बिल्कुल बैठो पीछे बाइक पे।
अभी तो बिल्कुल ही सूखा पड़ा है।
बिल्कुल एकदम सूखा है।
कब सूख जाता है ये?
फरवरी तक सूख जाता है, जनवरी फरवरी में।
और फिर सूखा पड़ा रहता है 6 महीने।
बिल्कुल। यहाँ 1800 बीघा जमीन है, 6-7 तालाब बने हुए हैं, ये सारे तालाब सूख जाते हैं पानी में।
और यहाँ से जो पानी जाता है वो किस किस चीज में यूज होता है?
वो सब में यूज होता है, मकान में, नहाने में, और गायों भैंसों के लिए, पीने के लिए, स्नान के लिए।
और कितने लोगों का पानी जाता है इस तालाब से?
इसमें हमारे 10 गांव पानी लेते हैं यहाँ से।
10 गांव वाले। कितने लोग होंगे कम से कम उस गांव में?
50,000 आदमी मान लो आप।
तो फिर पानी फिर कहाँ से लेते हैं वो पानी? जब सूख जाता है तब?
सूख जाता है।
भगवान है।
पानी की कमी के कारण Thar में इंडिया की सबसे बड़ी नहर यानी कनाल बनाई गई। इस रेगिस्तान के ठीक बीच से ये इम्पोर्टेंट नहर बहती है जो पंजाब से rajasthan में पानी लेके आती है। इसी कनाल से 7 डिस्ट्रिक्ट्स को पानी दिया जाता है, लेकिन कई जगहों पर आज तक ये कनाल पानी नहीं पहुंचा पाई है।
जो नहर आई है इंदिरा गांधी, वो यहाँ पहुंची?
हाँ, वो पानी पहुंचा तो है, मगर वो 18 दिन या 20 दिन के अंतराल में पानी देते हैं, वो भी 20-30 घरों में पानी पहुंचता है इस आगे पानी नहीं जाता है।
बस कई जगहों पर इस कनाल का पानी पहुंचा तो है, पर इतना गंदा पहुंचा कि लोगों की बीमारियों का कारण बन गया।
अब यहाँ पे ये देखो, ये है ना, अभी
पानी से हो रहा है,
पानी से हो रहा है। चर्म रोग की बीमारी हो जाती है, जैसे दांत, खाद, खुजली, चर्म रोग बहुत हो रहा है उस पानी से।
एक तो लोगों को होता है सब
नहीं, सब 80% लोगों को हो चुका है।
80%।
80% मेरे हुए, मेरे बच्चों को हो गया, मेरी मदर को हो गया, मेरे फादर को हो गया।
और डॉक्टर को दिखाते हैं?
डॉक्टर फिर वो फिक्स है उनका, 3000 रुपये ले जाओ, वो दवाई लो और वो दवाई।
दवाई देता है।
इसीलिए कई गांव वालों को आज टैंकर से पानी लेना पड़ता है, जो टैंकर्स बहुत ही महंगे होते हैं, जो बस 3 दिन तक चलता है एक परिवार के लिए। इसीलिए कई गांव वाले ट्यूबवेल का सहारा भी लेते हैं, पर ये ट्यूबवेल का पानी कई बार बहुत खारा होता है।
क्या पीते हैं?
खारा पानी पीते हैं गांव की ट्यूबवेल का।
खारा पानी पीते हैं।
हाँ, खारा पानी, फ्लोराइड है इसमें फुल।
क्या होता है फ्लोराइड से?
हाँ?
क्या होता है फ्लोराइड?
स्वास्थ्य बिगड़ता है।
हाँ।
घुटने दर्द करता है, कमजोर रहते हैं बच्चे।
और इस पूरी पानी की प्रॉब्लम का सबसे बड़ा भार आता है Thar की स्ट्रॉन्ग रेजिलिएंट औरतों पर।
कड़ी धूप में भी पानी लेकर जाना पड़ता है सर पे।
एक दिन में?
एक दिन कोई 20 बार जावा दोनों गैर दिन चार।
20 बार एक दिन में? मटका उठा के लेके जाते हो? कितनी बार जाते हो?
10 बार।
10 बार जाते हो? क्या बात है, फिर भी हंस रहे हो। लड़के जाते हैं? लड़के नहीं जाते, लड़कियां जाती हैं।
गरीब लोग हमारे भाई नहीं बाप नहीं, क्या करें, वही मैं है।
<laughs> बात आप बोल रहे हो और तुम्हारी पढ़ाई भी इफेक्ट होती है इससे?
पढ़ाई पे तो होता ही है ना, पड़ता तो बहुत है।
फर्क पड़ता है। भाई बात करोगे हमसे?
लड़के तो भाग गए। तुम इसी गांव में रहना चाहोगी या गांव से बाहर जाना चाहोगी?
नहीं, गांव तो ये नहीं छोड़ने वाले।
गांव नहीं छोड़ने वाले, गांव यहीं रहोगी। और अपने गांव को और आगे बढ़ना देखना चाहती हो?
बहुत बहुत सपने हैं हमारे गांव के, सपने देखे हमने।
बहुत आगे बढ़ते हैं, बहुत बहुत सपने देखे हैं अपने गांव के लिए।
ओ बैसा मोरे लाडका घेणा, बैसा मोरे फुटरा घेणा, बैसा नो कया मते, बैसा मोरे लाडका घेणा, चूड़े ऊपर लाख लागी, बैसा नो अल्लाह राखी, बैसा फुटरा घेणा, बैसा नो कया मते।
बस 7 दिन Thar घूमने से उसे कोई समझ नहीं जाता, बस उसे देख पाता है, सुन पाता है। Thar की तेज चुप्पी, उससे भी तेज हवा, Thar की प्यास, Thar की हंसी। मैंने भी सुनी। Thar का मजेदार इंस्ट्रूमेंट खड़ताल सुना। Thar की कई कम्युनिटीज पीढ़ियों से इन राजस्थानी गानों को संभाल कर प्यार से आगे बढ़ा रही हैं और ऐसे ही भारत के विभिन्न कल्चर्स को आप तक पहुंचाने का हमारा भी प्रयास है। तो अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में एक कमेंट ज़रूर छोड़ के जाना, क्या पता अगला वीडियो उसी पर हो। और सब्सक्राइब करना to your mate KK create.